लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
Good evening madam.
अरे मैम साहब, ये आप मुझे कहां लेकर आई हैं?
शंकर, लगता है इस जन्म में तुम मुझे अनीता कहकर नहीं बुलाओगे। कितनी बार समझाना पड़ेगा, मेम साहब नहीं, अनीता।
जी हाँ, लेकिन हम लोग जा कहां रहे हैं?
ये एक नई दुनिया है, यहाँ ना सूरज निकलने से दिन होता है और ना ढलने से रात। ये हमारी दुनिया है, हम जब चाहे दिन कर दें, जब चाहे रात। चलो।
ये आप मुझे कौन सी अंधेरी नगरी में ले आई हैं?
ये अंधेरी नगरी नहीं, ज़ैनडू है। आज की रंगीन शाम तुम्हारे नाम। तुम हो, मैं हूँ, ये रात है और प्यार।
रानी, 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 रानी,
मत छुओ मुझे, हाथ मत लगाओ मुझे, हाथ मत लगाओ।
रानी मेरी बात तो सुनो, रानी मेरी बात तो सुनो, रानी मेरी रानी मेरी बात तो सुनो, मेरी बात तो सुनो, रानी मेरी बात सुनो।
मैं कुछ नहीं सुनना चाहती, मैं कुछ नहीं सुनना चाहती। तुम
क्या मैं अंदर आ सकती हूँ?
आइए इस अंधेरी रात में
मैं तुमसे रोशनी की भीख मांगने आई हूँ।
मुझसे?
मैं मैं तुमसे शंकर की भीख मांगने आई हूँ।
तुम ये क्यों नहीं कहती कि तुम किसी से उसकी आंखों की जोत मांगने आई हो? तुम तुम ये क्यों नहीं कहती कि तुम हमारी मोहब्बत की चिता जलाकर उसकी रोशनी से अपने घर में उजाला करना चाहती हो?
घर में नहीं बल्कि जमाने भर में उजाला करना चाहती हूँ। शंकर वो आवाज है जो दुनिया में इनकलाब ला सकती है, लेकिन मैं नहीं चाहती वो आवाज यहाँ घुट कर रह जाए। शंकर वो आग है जो समाज की बुराइयां जलाकर खत्म कर सकता है। मैं नहीं चाहती वो आग गरीबी की राख तले दबकर दफन हो जाए। शंकर मोहब्बत का वो एहसास है जो फैले तो जमाना और सिमटे तो यहाँ कैद होकर रह जाए। जो मेरी मोहब्बत नहीं चाहती। तुम बोलो, तुम क्या चाहती हो? तुम्हारी मोहब्बत क्या चाहती है कि तुम शंकर पर राज करो या शंकर जमाने भर पर राज करे?
कौन ये नहीं चाहेगा?
कि जो दिल पर राज करे वो वो जमाने पर भी राज करे।
सिर्फ तुम्हारे चाहने से क्या होगा? क्या होगा तुम्हारे चाहने से? जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए तुम्हारी चाहत से ज्यादा उसे मेरी मदद, मेरी मोहब्बत की जरूरत है।
भूल जाओ उसे, भले ही उसकी आवाज यहां घुट कर रह जाए, मगर मैं ये नहीं चाहती कि वो अमीरों की जी हुजूरी करे। भले ही उसे गरीबी जलाकर राख कर दे, मगर मैं ये नहीं चाहती कि वो अमीरों की आतिशदान में जले और अमीर अपने हाथ से के। भले ही वो इस कमरे में कैद होकर रह जाए, मगर मैं ये नहीं चाहती कि तुम उसे सोने की पिंजरे में कैद करके अपनी महफिलों में उसकी नुमाइश लगाओ। तुम लोगों को अगर अपनी अमीरी का खुमार है तो हमें भी अपनी गरीबी का नशा है। अनीता जी, एक हजार बरस गरीब जुल्म सहता है, तब कहीं जाकर किसी झोपड़े में ऐसा एक शंकर जन्म लेता है जो गरीबों के आंसू पोंछता है। तुम्हें तो तुम्हें तो बहुत मिल जाएंगे, लेकिन हमारा यही एक है। इसे इसे हमारे पास यहीं रहने दो। हमें हमें इसकी बहुत जरूरत है।
मैं तुमसे रोशनी मांगने आई थी। शंकर के नाम से टपके हुए सांसों की चमक ने मेरे दिल को रोशन कर दिया। इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
राम राम मुनीम चाचा। इतनी ठंडक तो नहीं जो कंबल ओढ़े बैठे हो। नए नए रंगरूट भर्ती कर लिए। चलो जल्दी से ट्रक भर दो। ये रहा तुम्हारा चालान।
और ये रहा तेरे चालान पे दस्तखत। क्या
अच्छा किया जो तुमने चाकू से लकड़ी का शब्द मिटा दिया। अब मैं इस ट्रक में तुम लोगों की लाशें भरकर ले जाऊंगा।
मरने से पहले आदमी चिल्लाता चीखता ना, अपन उसका बिल्कुल बुरा नहीं मानता। शादी अशोक की हुई, मगर अर्थी अब तेरी निकलेगी। आग के फेरे उसने लगाए, मगर अब चिता तेरी चलेगी। अशोक तेरा भाई तेरी चिता में आग लगाने को बिल्कुल तैयार बैठे रहा है। क्या?
सबसे जलील और कमीने आदमी वो होते हैं जो खून को खून का दुश्मन बना देते हैं।
चालू कर दो मशीन। सुनो, डाल दो मशीन पर साले को। अब आया ना बात में नमक। इसके लाश के इतने टुकड़े हो जाएंगे कि रोने वाला ये भी समझ नहीं पाएगा कि किस टुकड़े को पकड़ कर रोए। शुरू कर दो मशीन। चलो।
शंकर, मेरे मौला, कब तलक गुस्सा न उन पर आएगा? जालिमों पर रहम आखिर कब तलक फरमाएगा? कब तलक होते रहेंगे बेकसों पे जुल्म सितम? कब तलक ये खूनी मंजर बस तू देखे जाएगा?
तुमने मेरे भाई पे हमला क्यों किया?
भाई, आपन तो समझा था कि तुम ये रिश्ता तोड़ चुका है।
रिश्ता मेरा है, इसे तोड़ूं या रखूं ये मेरा जाती मामला है।
उसने तुम्हारी जबरदस्ती शादी कराकर अपनी दुश्मनी निकाली है।
शादी उसने मेरी कराई है, दुश्मनी अगर है तो मेरी है उसके साथ। तुम्हारी क्या दुश्मनी है उसके साथ? तुम कौन होते हो दो भाइयों के बीच में आने वाले?
अपन अपन कौन होता है?
हमारा देश गरीबों का देश है और मैं गरीबों का नेता हूं। गरीब जब अपने झोपड़े में नहीं सोता है तो मैं यहां
वीडियो पर फिल्म देखते हैं गरीब लोगों की सही मालूमात करने के लिए।
हाँ, गरीब जब अपने झोपड़े में अपनी फटी हुई चटाई पर करवटें लेता है तो मैं यहां अपनी जमीन पर ठिठुरता हुआ पड़ा रहता हूं।
एयर कंडीशन कमरे में अपना गुस्सा ठंडा करने के लिए।
जिस दिन गरीब खाना नहीं खाता है, ये बात जरा मोटे मोटे शब्दों में लिखना भाई, जिस दिन गरीब खाना नहीं खाता है उस दिन मैं एक निवाला नहीं खाता। अबे ये खट्टी खट्टी डकारें क्यों आ रही हैं?
अरे ये बदबूदार डकारें बदहजमी की हैं। याद नहीं रात को दो पतीले चिकन बिरयानी के दबा गए थे पार्टी में।
What? Chicken biryani?
नहीं नहीं नहीं, वो दो पतीले चिकन बिरयानी क्या है कि रात में उल्लू का पट्टा अकेले खा गया था तो इसकी हमदर्दी मुझे डकारें आ रही हैं।
बदहजमी मुझको होती है और खट्टी डकारें सरकार को आती है।
हाँ, जब पूरी कौम को बदहजमी हो जाती है तो उनके बदले डकारें मैं लिया करता हूँ।
को आती है।
सरकार सरकार वो कुछ वो गरीब गरीब
आहिस्ते आहिस्ते कार्बोरेटर में कचरा आ गया, सीधे बोलना क्या बोलना चाहता है?
कुछ वो गरीब लोग आपसे मिले।
किसने बोला किसने बोला?
इन्होंने बुलाया था सर।
मैंने बुलाया है, प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है, फोटो फोटो।
अच्छा हो जाएगा, ये तो लाइव शो हो जाएगा।
क्या लाइव शो? हाँ गरीब बहुत अच्छा है, गरीब लोग आए तो लाइव शो हो जाएगा। तो बाद में तुमको बताता हूं मैं।
हाँ लाइव हो जाएगा। हाँ
आइए ना, आप लोग भी आइए, देखिए लाइव शो कैसे होता है।
आइए, तकरीर चालू।
मैं गरीबों का नेता, गरीबों के सुनो वो तुम।
वो तुम्हारे सुनेगा, गरीबों के सुना, वो तुम्हारे सुनेगा, तुम एक पैसा दोगे
ए, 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 हट, ए, ए, क्या है ये सब? ए, अरे, ए, ए,
माई,
मिठाई लाई हूँ बेटा, कल बिट्टू की शादी है ना, बारात आने वाली है।
आपकी बेटी हुई तो हमारी बहन हुई ना, कुछ हमारे लायक काम बोलिए, धूमधाम से करेंगे।
नहीं बेटा नहीं, बीस बरस से इसी उम्मीद पर जिंदा हूँ कि बिट्टू की शादी होगी तो सारा काम अपने हाथों से करूंगी। उसको मेहंदी लगाऊंगी, उसके साथ सिंगार करूंगी और अपने ही हाथों से उसको विदा करके फिर रोऊंगी। अच्छा बेटा चलती हूँ, बहुत सारे काम पड़े हैं, बहुत सारे काम। अच्छा आना जरूर। हाँ
माई, माई, माई,
बहुत काम है बेटा, बहुत काम है।
तेरा मेरा रिश्ता है बेटा, गरीबी का, दुख दर्द का। जब मैं मर जाऊं ना तो मेरी चिता को आग तू ही देना, तू ही देना बेटा।
शंकर भैया, वो जो हम एम एल ए साहब के लड़के को पुलिस स्टेशन में छोड़ के आए थे ना, वो तो अपने घर में बैठा जश्न मना रहा है और उसकी जगह एम एल ए साहब ने अपने ड्राइवर को पुलिस स्टेशन में भेज दिया है कि एक्सीडेंट उसने किया है और उसने अपना गुनाह कबूल भी कर लिया है।
डरता क्या है पी, तेरा बाप अभी जिंदा है। पी।
राय बहादुर साहब माफ कीजिएगा, मैं बिन बुलाया चला आया।
<laughs> तुम तो जानते हो कि मैं बिन बुलाए लोगों के साथ भी इज्जत से पेश आता हूं।
मुझे इज्जत नहीं, इंसाफ चाहिए।
इंसाफ? किस बात का इंसाफ?
एक बूढ़ी बेबस लाचार औरत को आपके बेटे ने रास्ते पर कुचल कर रख दिया और मुड़कर भी नहीं देखा, और साहब वो मर गई। सिर्फ वो नहीं मरी, उसके साथ साथ वो सपना भी मर गया जो वो बीस साल से देखती आ रही थी कि अपनी बेटी को दुल्हन बनाएगी। मर गई उस दुल्हन की सारी खुशियां जिसके दरवाजे पर बारात आने वाली थी, मगर आई मां की अर्थी।
यार शंकर, तुम तो राय का पहाड़ बना रहे हो। वो तो महज एक एक्सीडेंट था जो बंबई की सड़कों पर हर रोज हुआ करता है।
आपने एक गरीब की गरीबी खरीद कर जेल के अंधेरों में फेंकवा दिया। क्या वो एक महज एक्सीडेंट था?
मैंने वही किया जो एक बाप को अपने बेटे के लिए करना चाहिए, लेकिन तुम उस लावारिस औरत के तरफदार क्यों बन गए? तुम्हारा उससे क्या रिश्ता है?
जब मैं आपकी बेटी को बचा कर लाया था उस वक्त आपने मुझसे यह क्यों नहीं पूछा कि आपकी बेटी का मुझसे क्या रिश्ता है? खामोश वो रहेंगे जो जुल्म ढाते हैं साहिब। जुल्म के खिलाफ मैं ही क्या, मोहल्ले का बच्चा बच्चा इंसाफ के लिए आवाज उठाएगा।
और वो आवाज कानून की चौखट से टकरा टकरा कर वापस आ जाएगी, मगर तुम्हें इंसाफ नहीं मिलेगा, कभी नहीं मिलेगा तुम्हें इंसाफ, क्योंकि दौलत की मंडी में कानून हमारे इशारों पर कठपुतली की तरह नाचता है और इंसाफ हम करते हैं। हम हम अगर चाहें तो अपने खिलाफ आवाज उठाने वालों की सांसों पे पहरा बिठा दें।
सांसों पर पहरा बिठा दो या गर्दन काट दो, लेकिन एक बात याद रखना राय बहादुर साहिब, जो आवाज भूखे पेट से निकलती है वो इनकलाब लाती है। तब तुम जैसे भगवानों की किस्मत गरीब पांव की ठोकरों से करते हैं। अगर आप भी तुम्हें गरीब की ताकत का अंदाजा नहीं तो जाओ, दुनिया में जितने महल बने उनकी खंडरों की एक एक ईंट से पूछो कि तुम्हें बनाने वाला कौन और मिटाने वाला कौन, तो ईंट से एक ही आवाज आएगी कि बनाने वाला भी एक गरीब था जिसने अपनी पीठ पर ठोकर उसे बनाया, और मिटाने वाला भी एक गरीब था जिसने अपनी छाती से तोड़कर उसे मिटा दिया। यह धमकी नहीं है राय बहादुर साहिब, यह सच्चाई है।